गुद्मानिंग एवरीवडी, मैं डॉक्टर संजीर कुमार संशाइन हॉस्पिटल गची बोली से बोल रहा हूँ आजकल कोरुना बढ़ता ही जा रहा है और अब कोरुना के लिए सब लोग हॉस्पिटल आने के बजाए होम केर कैसे करेंगे हमें वो सीखेंगा है किस चीज को हम कोरुना बोलेंगे, किस चीज को हम वाइरल इंफेक्शन बोलेंगे, किस को हम नॉर्मल बोलेंगे गर में कोई भी लोग जिनको बिमारी शुरू हो गया एगा, आरा है, बॉडी पेंस हो रहे है डरने की जरूरत नहीं है, पैनिक करने की जरूरत नहीं है, कोर्णा टेस्ट कराने की भी जरूरत नहीं है जो जो लोग 100.4 डिक्री से ज़्यादा फीवर वाले हैं उनको किसी भी तरह का वाइरल इल्नेस होना पॉसिबल है हर साल होता है 99% कुछ नहीं होता ये लोग जर्णली रिकवर कर जाते हैं कुर्णा जर्णली पहले तीन दिन बढ़ता है चोथे से साथवे दिन तक इसमें सिंटम्स, प्रिटलेसनेस के मोशन्स के जादा आरे लगते हैं ऐसे लोग टेंडरस होते हैं जिनको आप हॉस्पिटर लेके जाएंगे आपको घर में केर क्या करनी है सबसे पहले हैं फूड सप्लिमेंट्स खाने में वेज़ डायेट को प्रिफर करिए सूप, जूस या जो भी कुछ अलाओ है वो करिए डायेटरी प्रडेरी प्रडक्स, जिंजर और लिमन का ज्यादा यूज करिए नॉन वेज थोड़ा सा रिस्टिक्शन रखिए फूड सप्लिमेंट्स में लोग जैसे बोलते हैं कि हम क्या ले सकते हैं वाइटमिन C की चूएबल टाबलेट्स हैं, लिमसी, खूब लीजए परडे दो टाबलेट्स अलाओड हैं कैल्शियम सप्लिमेंट्स या वाइटमिन D सप्लिमेंट्स लीजए ये ओन दे काउंटर ईजी एविलब हैं ORS solution या घर का बचावा नीबू पादी जो हम लोग बनाते हैं वो लीजिए जिन लोगों को infection है वो लोग mask यूज करिए so that वो दूसरे को infection ना करें बाकी लोग कपड़े से भी मुठ ढख सकते हैं सेनिडाइजर का बहुत यूज करिए जबी भी किसी तीच को touch करना है सेनिडाइजर लेके चारों तरफ हर जगा पे आपको सेनिडाइज करना है यही सबसे अच्छी है वेटा जो आपको बचाएंगे कभी भी इन हातों से नाख को आँख को या मुठ को टच करने को अवाइट करिए जिन लोगों को बुखा रहे हैं सबसे सेफ दवाई है पैरस दमाई ओन दा काउंटर अवेलेबल है एडल्स तीन से चार बार ले सकते हैं बच्चों में ये डोस आदी हो जाएगी वेट के हसाब से अगर आपको जुकाम या आँखों में खुचली ऐसा कुछ सिम्टम है तो साथ में मॉन्टी लुकास अराम से ऑन दा काउंटर अवेलेबल है इसके लिए कोई प्रिस्किप्शन की जूर्थ नहीं ये दिन में एक बार लीजे घर के अंदर यूज करेंवें एंटिबाइटिक जो हम एडूकेट करते हैं वह एं एजीत्रोमाइसिंग जनली 5 दिन से जादा बड़ा कोर्स की ज़रूरत नहीं रहती अब बात के लिए क्या गरम पानी से नहाईए एटलीस दो बार जिससे अगर आपके अंदर कोई भी इंफेक्शन है जो वह दूल करके जा सकता है चला जाएगा इसके अलावा आपको एक चीज घर के लिए खरीदनी है जिसको कहते है पल्स ओक्सिमेटर यह पल्स ओक्सिमेटर कुछ नहीं आप उंगली रखेंगे तो यह आपको कितनी ओक्सिजन है आपकी बाड़ी के अंदर बता देगा अगर आपकी वैल्यू पल्स ओक्सिमेटर में 90 और 100 के बीच में आती है तो डरने की कोई भी बात नहीं है अगर यही वैल्यू 90 से कम आ रही है तो आपको डेफिनिटल एक फिजीशन का चेकप ज़रूरी है मेरा देखिए आप 98 आ रहा है तो इसका मतलब अगर मुझे कुरुना है या नहीं है मेरे बाड़ी के अंदर कोई भी साइन सिंटम डर के नहीं है कब साइन सिंटम आते हैं किसको आते हैं जरनली ओल्ड एज लोगों को आते हैं बड़े यंग बच्चों को आते हैं या जिनको ब्रितिन प्रबलम है या जिनको डाइलिया हो रहा है या जो बात करना बंद कर दी हैं खाना खाना बंद कर दी हैं या जिनका उक्सीजन 90 से कम ये आपको अराउंड से अमेजन पे या ऑन दे काउंटर मिल जाता है, हजार रुपे का है, सब लोगों को यूज कर सकते हैं, जिन जिन लोगों को घर में फीवर आ रहा है, उनको आइसोलेटेड रूम के अंदर रखिए, कब तक रखना है, साथ दिन तक रखना है, साथ दिन का बाती है, चौथे दिन के बाद से शुरू होती है, तो चार से साथ दिन का बड़ा इंपॉर्टन टाइम है, पहले तिन दिन आपको ये सब चीजें घर में एक पकेट लाके रख लेना है, दे दू नाट कॉस्ट मोर देन 200-300 रुपीस, अगर इसको इलाउट साथ में जो पैरसितमोल के टैबलेट्स, मॉन्टी लूकास्ट और एजित्रोमाइसिन एंटिबाइटिक, फेस मास्क दो से तीन एक रोज कम से कम और हैंड सेनिटाइजर, इतनी चीज आपके पास है तो आप सेफ हैं, बी होम जो भी इंफेक्टेड हैं बाहर मर जाएए, घर में आपके बच्चों को और भुजुर्गों को अलगेए, एंटेंडी वीडियो नच्चिंदा, आएते वो लाइक वेस कोंडी, लेधंटे वो कॉमेंट चेहंडी, यह पड़िक अपड़ु माँ वीडियो स्चूडालांटे सब्सक्राइब जेस कोंडी